देखिए आज हम पढ़ेंगे बर्क्सिट क्रमांक 108 निकटन संख्या सन निकट रूफ संख्या सन निकट क्या होती है तो ये समझने के लिए सबसे पहले हम देखिए कुछ अंक लिखते हैं जैसे माल लो हमने पहले लिखे एट दो तीन चार पाँच शे साथ आठ और नौ ये संख्या हमने लिख दीए जीरो जोड़ देते इसमें और आप ये संख्या है ये इकाई संख्या है यहाँ अगर हम सन निकट रूफ लेखेंगे तो इसके दो सन निकट रूफ होंगे इधर जीरो होगा और इधर दस होगा इधर क्या होगा दस अब हमें ये देखना है इकाई के लिए ये सरफ इकाई अंग के लिए बाकी दाई पर और सेक्डा पर ये नियम लागू नहीं होगा मान लो ये है तीन और ये है आठ आप ये दो संक्या है तो बताओ तीन जीरो के ज़्यादा नजदी के है या दस के तीन जीरो के ज़्यादा नजदी के है तीन जीरो के अब देखिए आठ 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 दस के ज़्यादा नजदी के है जिरों के नहीं, लेकिन सन निकटित रूप, अब मानलो यह सिर्फ जिरों से दसके लिए इलाग वोगा, अब सन निकटित रूप होता है, अनुमानित बीच का भारत फिलिए बजट पेश करता है, उस समय बजट में यानि अनुमानित बजट दे देते हैं, हमें इतना के लिए जैसे अपने घर में कोई साधी विवा फंक्षन होता है कोई बड़े होता है कोई और कारक्रम होता है उस समय हम खाना का अनुमान लगाते हैं तो उस समय अनुमान सीधा दाई या सकड़ा में लगाते हैं बिनी कि 20 लोग आएंगे या फिर 200 आएंगे या एक 1000 यानि आठ का सन्निकट रूप क्या होगा 10 लेकिन तीन का सन्निकट रूप क्या होगा 0 लेकिन हम यह ऐसा तो नहीं कर सकते हैं यह से मालों घर में तीन लोग आने की संभाव ना है तो क्या 0 एक को भी बोजन नहीं बनाएंगे नहीं बनाएंगे क्योंकि सन्निकटत रूप जीरो कभी नहीं होता है तो इसी स्तिती में तीन का भी सन्निकटत रूप क्या होगा दस यहां दो का भी कितना होगा दस यहां एक का भी कितना होगा दस स्रप जीरो का जीरो होगा स्रप जीरो का क्या होगा जीरो बाकी एक दो तीन चार पांग छे साथ आठ नौ दस इनका सन्निकट रूप हमारा दस ही होगा लेकिन यह इसी तक सीमित है अब दाई में समझ लीजिए दाई में क्या होगा दूसरी हमने दाई की संक्या लिए देखिये 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 अब यह सन्निकट रूगी तो यानि यह हमारी जो दाई की संक्या है यह किसके संनिकट होगी तो देखिये इधर तो 20 संनिकट होगा इसका और इधर कितना होगा तीस वेरी गूड यानि दाई का हमारा सन्निकट इन संख्याओं के लिए इधर 20 होगा उधर 30 आप देखिए कौन क्या किसके सन्निकट है अब माल लो हमें 26 देखना है और हमें 23 देखना है और हमें 25 देखना है यह हमें 2-3 संख्याओं देखना यानि यह सन्निकट है तो लिखिए पहले हमें लिखके दिखाए अपनी कौपी पर सभी लोग सभी लोग सन्निकट संख्या तुरांत अपनी नोटबुक पर लिखेंगे बोट के अनुसार अब देखिए सन्निकट रूप में यह संख्या है तीन यह हमें देखना है 23 पचीस और 26 यह किस संख्या के सन्निकट है तो इधर 20 है उधर 30 है आप देखिए जो हमारी 23 है 23 संख्या है वो हमारे 20 के ज़्यादा नजदी के है तो इसका सन्निकट रूप होगा कितना 20 कितना होगा 20 अब 25 को देखिए किसके सन निकट ज़्यादा है 25 सन निकट देखिए पहले इधर भी 1,2,3,4,5 इधर से भी 5 1,2,3,4,5 इधर से भी 5 तो ऐसी सित्ती में हम सन निकट रूप आगे बाली संक्या का रिखेंगे तो इसका कितना होगा सन निकट रूप 30 कितना होगा 30 और यह 26 का कितना होगा 30 तो इस तरह से दाही में हमारा सन निकट रूप लिखा जाएगा तो यह तक किलियर तो जो हमारा यह सन निकट रूप लिखा गया है यानि 23 का 20 लिखा गया तो 23 हमारे 20 के अधिक नजदिक है और 26 का जो 30 लिखा गया है वो 26 हमारे 30 के अधिक नजदिक है यह हमारे दाही में लिखा जा रहा है आप दाही का सन निकट दाही होगा एक दाही दो दाही यानि 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 100 सेकड़ा में बदर जाएगा पर सेकड़ा के सन निकट लिखा जाएगा वो कैसे लिखा जाएगा 100, 200, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 1000 अब 1000 के जो सन निकट लिखा जाएगा जार में कैसे लिखा जाएगा तो इस तरह से हमारा सन निकट रूप लिखा जाता है आप देखिए अगली संक्या यह तो हमने अभी इन संक्याओ का लिखा आप 100 में देख लिजिए यहाँ ध्यान दीजिए आप 100 के जो सन निकट हम लिख रहा हैं देखिए माल लो यह है 265 280 और 210 215 अब यह संक्याओ हमने चार लिखते है 265 280 210 अब यह सेक्ड़ा की संक्याओ का यह की संक्याओ है जै अब हमें सेक्ड़े के सन निकट लिखना है यह सेक्ड़े में सन निकट लिखा जाएगा तो सेक्ड़े के सन निकट लिखा जाएगा तो यह दोसे के मान की है तो इसका इधर 200 होगा और उधर 300 होगा यानि 200 और 300 के बीच में इसका सन निकट लिखा आएगा अब बताए 265 का सन निकट लिखा क्या होगा 265 265 का होगा कि 300 होगा 300 क्यों होगा कि 200 से 65 जादा है तो इधर से बहुत दूरा 65 संख्या दूर है और 300 से मात्र कितना कम है 265 कम करेंगे तो मात्र हमारा कितना कम है यानि 35 तो इधर से 300 से 35 कम है लेकिन इस से 65 जादा है तो इस 265 का जो सन निकट रूप होगा हमारा वो कितना होगा तीन सो वेरी गोड दो सो असी का कितना होगा सनूप तीन सो वेरी गोड तीन सो आप इसी तरह दो सो दस का कितना होगा दो सो क्योंकि इससे दसी जादा उससे नब्बे कम हैं तो यहां लख देंगे दो सो ही होगा इसका और दो सो पंद्रा का दो सो तो यह हमा हमारा सन्निकटत रूप हो गया अब आप लोग समझ चुके सन्निकटत रूप अब देखिए आपकी जो वर्कषिट क्मांक 108 उसमें हमारा यह संख्या दी गई है इसका निम्न के निकटता रूप लगना है यानि दाई में सैक्डा में हजार में और दस हजार में इधर सन्निक सन्निकटत रूप यानि संख्याएं लगना है अब कैसे लगेंगे तो समझ लीजिए ध्यान से सभी बच्चे हम आपको बता रहे हैं तो देखिए प्यारे बच्चों आप हम 75847 को इनका सन्निकट रूप टेबल के नुसार टेबल में क्या पूछा कहा है निम्न के निकटत हम गजा रूप लखिए तो हम देखिए 75847 को दाई के सन्निकट लखना है कनले कि कितना है छा दाई यानि चार दाई तो इधर 40 होगा तो इसको कितनी संक्या लखेंगे दाई के रूप में 50 तो 50 अरता पूरी संक्या सन्निकट लखेंगे तो पच्छत्तर अजार आट सो पचास ये इस निकटित रूप होगा दाई के रूप में अब देखिए अगला अगला जो हमारा है पच्छत्तर अजार ऐट सो सेतालीस को सैकळा के सनेकट लिखना है किसके सनेकट सैकडे के तो सैकडा इसमें आठ सो है तो बताओ, इसका सन्निकट रूप कितना होगा, कोई बताइए बच्चा 800, तो पूरी संक्या कितनी लिखी जाएगी 75,800, तो इसका सन्निकट रूप यानि सेक्ला के रूप में होगा हमारा 75,800, वेरी गौड, अब यह हमारा 1000 के सन्निकट है किसके? 1000 के, तो 1000 के सन्निकट जो है हमारा तो यह 75,847 है, तो यहां देखिए 5000 होगा सन्निकट रूप इसका और उधर होगा हमारा 6000, तो यह 5 और 6 किसके जैदा नजदी के वेड़ेगी? 5,847, 6, तो यहां सीधा लिख जाएगा 76,000, वेरी गौड, 76,000, 76,000 इसको लिख देंगे, अब देखिए, 75,847, यह 10,000 के सन्निकट होगी, तो 10,000 के सन्निकट माने इधर 70,000, उधर 80,000, तो बताओ 70 और 80,000 में किसके नजदी के यह संक्या? 80,000 की, तो इसका हम लिख देंगे 80,000, तो यह हमारा सन्निकटित रूप हो गया, इस संक्या का यह दाई के रूप में 75,850, सैक्डा के रूप में हो गया हमारा 75,800, और हजार के रूप में हो गया 76,000, और 10,000 के रूप में इसका सन्निकटित रूप होगा 80,000, तो किलियर हो गया सभी लोगों की समझ में आ गया, कितने लोगों की समझ में आ गया हाथ उपर को करिए, वेरी गॉड, तो अब आप लोग आगे की संक्या हम इसमें दे रहे हैं, वो आप लोग करेंगे, किलियर है? कर दो सते w कि रूप में दे रहे हैं, Geron geçुर हों की समझ में आप begging жॉड़ा, वो आप organized by दे ही लोगों करो आपआरे की समझ में देग सिंद्वा करों आप funz हम में रूप होक्यों का आप ब आप लोगों का। झाल झाल